Hello everyone, welcome back to the channel. कैसे हो सब लोग? यस, yes, आज कंटिन्यू कर रहे होंगे हम लोग HSC BOARD का REVISION। बिल्कुल बोर्ड्स बहुत नज़दीक आ चुका है, ट्वेल्थ की अपनी एग्जाम बहुत नज़दीक आ चुकी है, तो यार इस मौके पे चौका मारना बहुत ज़रूरी है। एंड यार बिल्कुल यहाँ पे question bank, यहाँ पे अपना PYQs that is previous years question solve करना बहुत ज़रूरी हो गया अपने लिए। तो जनाब आज टॉपिक शुरू कर रहे होंगे हम लोग DIFFERENTIATION DERIVATIVES maths to का काफ़ी बड़ा टॉपिक, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक आ रहा है आपके लिए, आपकी खिदमत में। लेकिन जनाब जनाब ये रहेगा बिल्कुल सेशन नंबर वन, ये रहेगा बिल्कुल सेशन नंबर वन। एक और सेशन इसका होगा क्योंकि कई सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है, कई सारे एक्स्ट्रा क्वेश्चंस हम लोग ले रहे होंगे जहां पे प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस हम लोग सॉल्व कर रहे होंगे, राइट। सिर्फ question bank ही सॉल्व नहीं करेंगे, प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस भी सॉल्व करेंगे, राइट जी। लेकिन शुरुआत होने से पहले सभी को गुजारिश रहेगी फटाफट से लाइक ठोकना है, शेयर करना है अपने कॉलेज के ग्रुप्स में, अपने क्लासेस के ग्रुप में, और ऑफिशियल हो या फिर अनऑफिशियल हो, सब में ज़रूर शेयर कर दो। एंड सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भूलने का नहीं है, राइट। नीचे गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ट्वेल्थ JEE CET का स्पेशलाइज्ड WhatsApp Group है, आप उसे ज्वाइन कर सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दिया है। Telegram channel is open to all of you, जहां पे आपको नोट्स मिलता है, question bank मिलता है, सीईटी के रिलेटेड क्वेश्चंस मिलते हैं, राइट जी। चलिए पहला क्वेश्चन, लेकिन उसके पहले उसके पहले जनाब DERIVATIVES में कौन से कौन से टाइप है ये जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, राइट है जी। तो DERIVATIVES में टाइप कौन से कौन से है, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है। पहला है बिल्कुल भी सब्सटीट्यूशन मेथड, है ना। उसके पहले मुझे चाहिए होगा चेन रूल, ये आपको आना बहुत ज़रूरी है। उसके साथ साथ u into v rule, u upon v rule, इसकी REVISION ज़रूर कर लो ये करने से पहले। उसके बाद आपको करना होगा ऑब्वियस थिंग है सब्सटीट्यूशन मेथड। बहुत लोगों की बैंड बच जाती है इस मेथड में, तो ये आपको करना बहुत ज़रूरी है। सब्सटीट्यूशन मेथड दो मार्क तीन मार्क का क्वेश्चन कंपलसरी इसके ऊपर आएगा ही आएगा, राइट। उसके बाद पैरामेट्रिक फंक्शन है, राइट, पैरामेट्रिक है। उसके बाद आ रहा है इम्प्लिसिट, ठीक है जी, ये बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ है। इम्प्लिसिट ट्रिग्नोमेट्री के रिलेटेड दो तीन टाइप्स है, ये बिल्कुल आपको पढ़ना पड़ेगा। इनफैक्ट अभी SOLUTION में भी आपको सब कुछ मिल जाएगा। चलिए शुरुआत करेंगे पहले क्वेश्चन के साथ। ऑन your screen राइट now. देखो question bank के जो क्वेश्चन है बिल्कुल दो मार्क तीन मार्क इस हिसाब से हम लोग ले रहे होंगे। सेशन नंबर वन में स्पेशली हम लोग दो मार्क और तीन मार्क का क्वेश्चन कवर करेंगे। सेशन नंबर टू में तीन मार्क और चार मार्क के कुछ बचे कुछ क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर रहे होंगे। ओके जी, चलिए चलिए if y is equal to log of, देखो ये बहुत ही बहुत ही ज़्यादा सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, इसको फटाफट से सॉल्व करेंगे। Y is equal to log of cos of x raised to 5, how many functions are there? Check करो, ये log एक फंक्शन है, उसके अंदर cos है, उसके अंदर x raised to 5 है। मतलब चेक करो डिब्बा रूल, जिन्हें जिन्होंने अभी तक डब्बा रूल नहीं सुना, मॉम्स लड्डू कॉन्सेप्ट नहीं सुना, ज़रूर अपने चैनल के ऊपर प्लेलिस्ट है उसमें जाइए, ये सारे ट्रिक्स आपको सीखने मिलेंगे, जिंदगी भर मॉम्स लड्डू कंसेप्ट भूलोगे नहीं। ओके जी, चलो क्या क्या बोला गया यहाँ पे, बड़ा डिब्बा, उसके अंदर ये छोटा फंक्शन, उसके अंदर ये छोटा फंक्शन, समझ रहे हो? इस हिसाब से ये पूरे सम को मुझे सॉल्व करना होगा। चलिए तो y is equal to log of bracket के अंदर cos of x raise to five यहाँ पे करवा दिया। हाँ जी, तो चलिए डिफरेंशिएटिंग, ये ये सेंटेंस लिखना बहुत ज़रूरी है। Differentiating y with respect to x, with respect to x क्या होगा चेक करियो, चेक करियो dy by d x which is equal to one upon, check करो चेक करो cos of x raise to five, हाँ जी लॉग का तो वन अपॉन होता है ना, into d by d x of, बड़े ध्यान से d by d x of cos of x raise to five, कड़क यार कड़क। चलिए इसको सॉल्व करवाते हैं, one upon cos of x raise to five, okay, और यहाँ पे कॉस का क्या हो जाएगा, साइन हो जाएगा, बिल्कुल माइनस साइन हो जाएगा, minus sine of x raise to five हो जाएगा। ओके जी, चलो और वापस से एक और डिब्बा जो है जनाब, तो that is x raise to five का डेरिवेटिव बहुत ही ज़्यादा simple, minus sine of x raise to five upon cos of x raise to five. गाउटीगिरी मत करो, है ना, कुछ गाउटी लोग होते हैं x raise to five x raise to five cut कर देंगे, नहीं जी ऐसे नहीं करना, वो एंगल है, कट नहीं होता, समझ रहे हो? पूरी ताकत चाहिए, जोश चाहिए, जुनून चाहिए, come on. X raise to five का five x raise to four यहाँ पे हो चुका है। तो इस आंसर को आप इसी अंदाज में भी लिख सकते हो टैन, क्योंकि साइन अपॉन कॉस आप चड्डी वाले बच्चे भी जानते हैं जनाब। Okay, sine upon cos is tan होता है, तो tan of x raise to five into bracket में फाइव एक्स रेज टू फोर, बिल्कुल मज़ेदार चीज़, मसालेदार यहाँ पे सम सॉल्व हो चुका है। सेकेंड क्वेश्चन की ओर जा रहे होंगे आपके स्क्रीन के ऊपर, ये रहा फाइंड द डेरिवेटिव. क्वेश्चन बड़े ध्यान से पढ़ना पड़ेगा तब जाके असली मजा आने वाला है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में। Find the derivative of inverse function y is equal to two x cube minus six x and calculate its value at x is equal to minus two. हाँ बिल्कुल बिल्कुल, इनवर्स फंक्शन का पूछा है तो पहले नॉर्मल तो कर लेते, फिर उसको उल्टा करेंगे ना जी, है ना, पहले नॉर्मल डेरिवेटिव फाइंड आउट कर लेते फिर उसको उल्टा करवा देते, ठीक है। तो y is equal to क्या है, two x cube minus six x, ठीक है जी। चलिए differentiating y with respect to x, with respect to x करवा देंगे तो यहाँ पे क्या होगा, dy by d x which is equal to, come on, यहाँ पे हो जाएगा six x square minus six हो जाएगा। Any doubt, any confusion? Come on, come on. Therefore for inverse function, for inverse function, inverse function derivative, derivative क्या करना होगा, क्या करना होगा? देखो ये dy by D x है ना, इसका इनवर्स क्या होगा, dx by dy होगा। उल्टा कर दो, सीधा ऐसे खड़ा है तो इसको उल्टा कर दो, समझ रहे हो? तो ये क्या हो जाएगा, वन अपॉन तो dy by D x यहाँ पे हो गया, विच इज इक्वल टू, यहाँ पे क्या हो रहा है, one upon six x square minus six हो रहा है। At what value they have told you to calculate, at we have to calculate x is equal to 2. Therefore यहाँ पे क्या बनेगा, dx by dy at, at x is equal to minus 2, at x is equal to minus 2, right जी। तो यहाँ पे क्या होगा, सिक्स एक्स के जगह पे माइनस टू का स्क्वायर डाल दी, माइनस सिक्स डाल दी, which is equal to one upon one upon six, यहाँ पे फोर माइनस सिक्स, आंसर कितनी आ गई, चेक करो, चेक करो, six into four twenty six, twenty six minus six, obvious thing है, one upon eighteen is your final answer बच्चों, समझ रहे हो? Any doubt, any confusion, please write down if you have any doubt in the comment section. आप बिल्कुल आपके लिए खुला रखा है और अच्छा लग रहा है ना तो बिल्कुल लाइक ठोक दो और मुझे कमेंट सेक्शन में यो यो कर देना, हैशटैग के साथ यो यो चाहिए हमें, राइट जी। चलिए शुरू कर रहे होंगे हम हम लोग का next question on your screen right now. Come on, y is equal to cos inverse sine four raise to x. देखो ये थोड़ा भयानक वाला क्वेश्चन है, ये थोड़ा भयानक वाला क्वेश्चन है। देखो दिया है कॉस इनवर्स, ब्रैकेट में साइन, चलेगा क्या? नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। तो मुझे क्या करना पड़ेगा यार, एक तो ये इनवर्स को हटा दीजिए ताकि अंदर वाला जो फंक्शन है उसका डेरिवेटिव निकल जावे, या फिर अंदर वाले फंक्शन को उस इनवर्स के हिसाब से एडजस्ट कीजिए। हाँ मैं क्या कह रहा हूँ बड़े ध्यान से सुनिए, अंदर वाले फंक्शन को उस बाहर वाले इनवर्स के हिसाब से एडजस्ट कीजिए। ओके, तो क्या करना होगा यार, यार यहाँ पे तो बच्चा बच्चा जानता है मैं क्या कहना चाहता हूँ, मैं क्या कहना चाहता हूँ। कम ऑन, साइन थीटा को I can write it down as cos of pi by two minus theta. This is called as an allied angle. Allied angle वाला फॉर्मूला है जी, अलाइड एंगल वाला ये फॉर्मूला, राइट जी। चेक कर रहे होंगे हम लोग। देयरफॉर, देयरफॉर देखिए ये y को, ये y को मैं कैसे लिख सकता हूँ, कॉस इनवर्स तो जैसे वैसे, अंदर वाला जो साइन है ना चेंज करवाते उसको इनवर्स की तरह, तो क्या मिलेगा यहाँ पे, come on come on come on, cos of pi by two minus theta, मतलब वो जो पर्टिकुलर वहां पे एंगल नजर आ रहा है, क्या है angle, four raise to x, कुछ भी हो सकता है यार, किसके भी ऊपर कुछ भी चढ़ने दो, अपने को क्या है, तो फोर रेस टू एक्स होगा, तो यहाँ पे एंगल होगा फोर रेस टू एक्स, सीधी बात, यहाँ पे नो बकवास, राइट है जी।
अब यहाँ पे इनवर्स और वो अंदर वाला कॉस क्या हो जाएगा, कट हो जाएगा, बिल्कुल आंख बंद करके सटीक कट कर देने का, राइट। तो यहाँ पे क्या मिलेगा, ऑब्वियस थिंग है, यहाँ पे बिल्कुल मिलेगा pi by two minus four raise to x. क्या बात है यार, बिल्कुल मज़ेदार चीज़। देयरफॉर डिफरेंशिएटिंग, ये बिल्कुल है ना, आई लव you से ज़्यादा अगर कोई प्यारा सेंटेंस है तो यही है यार, है ना। Differentiating y with respect to x, ये बिल्कुल सबको पसंद आता है, क्योंकि कुछ नहीं आ जावे तो ये सेंटेंस तो बिल्कुल आ जावे, राइट जी। तो यहाँ पे क्या होगा, dy by d x which is equal to pi by two का ऑब्वियस थिंग है जीरो होगा, क्योंकि pi by two is constant thing, ये कांस्टेंट माना जाता है, माना जाता है मतलब है ही जनाब, राइट। तो वो कांस्टेंट है, उसका डेरिवेटिव तो जीरो ही होना है जनाब, right. Minus four raise to x को that we will treated as a raise to x, तो ए रेस टू एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, कम ऑन सभी बच्चे बोलेंगे, घर घर दिया लगेगा जब हर बच्चा बोलेगा। Come on, a raise to x का क्या होगा, a raise to x into log a. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, four raise to x into log of four. सीधी बात, यहाँ पे आंसर आ चुका है minus four raise to x into log of four. This will be your final answer. समझ रहे हो, यहाँ पे बिल्कुल कुछ ज़्यादा खींचातानी करने की ज़रूरत नहीं है, मैं ऐसे सॉल्व करूँ, मैं वैसे सॉल्व करूँ, मैं इनवर्स का फॉर्मूला लगाऊँ, ज़रूरत नहीं है, आंसर यही आना है। समझ रहे हो। पहचानना कैसे है सम को, सर ये थोड़ा बता दीजिए, इस सम को आइडेंटिफाई कैसे करूँ। देखो यहाँ पे कॉस का इनवर्स है, यहाँ पे साइन है, दोनों अलग अलग है ना, नहीं चलेगा, समझ रहे हो। तो आपको जो है ना, आपको बिल्कुल ये दोनों सेम लाना पड़ेगा, तब जाके वो कट हो जाएगा और अंदर का एक ही अलग सा फंक्शन बचेगा, बिल्कुल सटीक का फंक्शन बचेगा जिसका डेरिवेटिव आप बिल्कुल आराम से कर सकते हो। समझ रहे हो, हर बार हर बार आपको ऐसे ही करना है, ठीक है। और हाँ, कन्वर्जन हो रहा है तो ही करने का, अलाइड एंगल किधर भी उठा के घुसाड़ दिया ऐसे नहीं चलेगा, समझ रहे हो। ओके, द नेक्स्ट क्वेश्चन, उतनी ही ताकत उतनी ही जोश के साथ, question number four on your screen right now. If y, if oh sorry, if x is equal to sin theta, y is equal to tan theta, find dy by dx. कौन सा है, कौन सा है ये, come on, कौन सा ये, ये बिल्कुल पैरामेट्रिक वाला, पैरामेट्रिक वाला ये होगा अपना टाइप। क्यों पैरामेट्रिक? बिकॉज यहाँ पे है थीटा, यहाँ पे थीटा, तो x में है थीटा, इसका मतलब वो हो गया पैरामीटर, y में है थीटा मतलब वो हो गया उसका पैरामीटर। समझ रहे हो? हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल, घर घर दिया लग रहा है। चलिए चलिए, तो x is equal to sine theta, तो यहाँ पे लिखते वक्त क्या लिखोगे, differentiating x with respect to theta, with respect to theta, समझ रहे हो? तो यहाँ पे क्या होगा, dx by d theta which is equal to sine का क्या हो जाएगा, कोस थीटा हो जाएगा, साइन का क्या हो जाएगा, कोस थीटा हो जाएगा, राइट जी। Next one, also also check करो, हाँ चेक करो, y is equal to tan theta, क्या बोला, tan थीटा जी। चलिए चलिए, therefore dy by d theta, अभी y को भी डिफरेंशिएट x के साथ नहीं करने का, क्योंकि y में x दिख रहा है क्या, ऑब्वियस थिंग है, वो नहीं दिख रहा तो वो कांस्टेंट रेट होगा। अगर आप एक्स के साथ करोगे तो, तो ये गाउटीगिरी नहीं चलेगी। पैरामेट्रिक में जो पैरामीटर होता है उसी के विथ रिस्पेक्ट टू आपको डिफरेंशिएट करना पड़ता है, समझ रहे हो यार, उसी को तो पैरामेट्रिक फंक्शन कहा जाता है, राइट है जी। तो dy by D theta क्या होना है, ऑब्वियसली टैन का डेरिवेटिव, आ, ये आना बहुत ज़रूरी है। हाँ जी, चलिए, तो ये, ये मुझे आ गया। देयरफॉर इसको इक्वेशन नंबर वन करवा देता हूँ, इसको इक्वेशन नंबर टू करवा देता हूँ। Therefore from, from one and two check करियो, फ्रॉम वन एंड टू क्या मिल रहा होगा मुझे, चेक करियो। Therefore from one and two check करो, dy by d theta upon d x by d theta अगर मैंने करवा दिया तो d theta d theta cut जाएगा और चारों ओर खुशहाली खुशहाली छा जाएगी, क्योंकि मुझे मिल रहा होगा dy by d x, right जी। तो चलिए मचाते हैं शोर चारों ओर, क्योंकि मुझे यहाँ पे मिल चुका है sec square theta upon cos theta, और one upon cos theta is nothing but sec theta, तो सेक स्क्वायर इंटू सेक हो गया। चेक करो, चेक करो, मैं हर एक, हर एक स्टेप लिख रहा हूँ क्योंकि हर बच्चा यहाँ पे सीखना चाहिए। और यहाँ पे मुझे dy by D x मिलना चाहिए, इसको मैं थोड़ा सटीक लिख देता हूँ यहाँ पे, बिल्कुल ये हो गया sec cube theta. This is what my final answer. Come on, दो दो मार्क ऐसा उठाने का और पॉकेट में डाल देने का सीधा, राइट है जी। Next question on your screen right now for three marks. चलिए, ओ हो हो बाबा जी, यहाँ पे आपकी कृपा रखनी पड़ेगी क्योंकि क्वेश्चन काफ़ी बड़ा है, ठीक है जी, सॉल्व करने का तरीका उससे भी ज़्यादा बड़ा है, राइट है जी। बड़े ध्यान से, बड़े ध्यान से इसको सॉल्व कर रहे होंगे हम लोग। चलिए चलिए क्या करेंगे, come on everyone, everyone, log दिया गया है, लॉग दिया गया है, क्या करेंगे, come on come on come on. तो यहाँ पे देखो, पहले डायरेक्टली टूट नहीं पड़ने का है ना, लॉग दिया तो वन अपॉन एक्स उसका डेरिवेटिव होता है, नहीं, पहले सोचने का कि जनाब कितने फंक्शन है यार, वन अपॉन इतने सारे फंक्शन में भर भर के वहां पर डाल दूं तो यार उसको सिंप्लीफाई करने के लिए और भी नौबत बहुत दिक्कत खराब हो जाएगी, राइट जी। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, y is equal to, I use logarithmic properties. What is logarithmic properties, I let you know, I let you know, मैं बताता हूँ। Log of a into b अगर रहेगा तो आप इसको लिख सकते हो log a plus log b। क्या लिख सकते हो, log a plus log b, ठीक है। और अगर log of a by b आपके पास है तो you can just write it down log a minus log b, ये सभी को पता है। तीसरी प्रॉपर्टी जो मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ आपको, that is log of b raise to a रहेगा तो you can write it down as a log of b. ये जो भी मैंने ब्लू कलर से लिखा ना, बिल्कुल पेज के ऊपर वाले सेक्शन में लिख दो, नहीं तो बर्बाद हो जाओगे, क्योंकि बहुत सारे लोगों को लॉगरिथमिक प्रॉपर्टीज में बहुत कंफ्यूजन रहता है। Are you getting my point? चलिए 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 चलिए, तो इसी के साथ साथ इसी के अनुसार हम लोग आगे बढ़ रहे होंगे। तो यहाँ पे लॉग ऑफ, चेक करो, हाँ चेक करो, log of four raise to two x into, हाँ जी इंटू, देखो अभी इंटू करने से बेहतर है कि मैं यहाँ पे एडिशन करवा दूँ, क्योंकि ये ब्रैकेट के अंदर ही इंटू है, तो ऑब्वियस थिंग है यहाँ पे लॉग क्या हो जाएगा, सेपरेट हो जाएगा। ठीक है, करवा दिया मैंने सेपरेट, हाँ जी करवा दिया। चलो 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 मचाओ, बिल्कुल मचाओ यार। हाँ जी देखो यार, लेक्चर में आने से पहले बहुत लोग कहते हैं सर बचाओ, ये क्वेश्चन से पहले, ये क्वेश्चन देख के, इंटीग्रेशन के, डेरिवेटिव के, डिफरेंशियल इक्वेशन के क्वेश्चन देख के ना लोग कहते हैं सर बचाओ बचाओ, आने के बाद कहते हैं अरे मचाओ मचाओ। चलिए तो यहाँ पे क्या करेंगे, log of four raise to two x plus log of x square plus five upon under root of two x cube minus four the whole raise to three by two. So जैसे मैंने कहा यहाँ पे थर्ड प्रॉपर्टी यूज होगा लॉगरिथमिक का, ये वाला मैंने पहले ही कहा था यार, पेज के ऊपर वाले सेक्शन में लिख लो, नहीं तो बर्बादी छा जाएगी चारों ओर, राइट। तो देखो जो सर पे चढ़ा है उसको नीचे उतारने का काम कौन करता है? बिल्कुल दुनिया में लोग करते हैं, मैथमेटिक्स में लॉग करता है, राइट है जी। चलिए तो यार यहाँ पे सर पे कौन चढ़ा है? Two raise to two x चढ़ा है, उसको नीचे उतार देंगे। यहाँ पे थ्री बाई टू चढ़ा है, उसको नीचे उतार देंगे। बिल्कुल ज़िंदगी में उनको स्थान ही नहीं देने का, समझ रहे हो। तो चलिए यहाँ पे two x log of four हो जाएगा, ठीक है, थ्री बाई टू नीचे आ गया, ब्रैकेट के अंदर लॉग ऑफ, देखो log of a by b यहाँ पे दिख रहा है आपको, ए बाई बी। तो यार ए बाई बी के लिए मैंने क्या कहा था? हाँ बिल्कुल बिल्कुल वही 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 जो आपने सुना था, बिल्कुल x square plus five minus log of, मैं सीधी बात करता हूँ, नो बकवास। चलिए आनंद की बिल्कुल अनुभूति मिलेगी बाबा की जबान से। चलिए चलिए आनंद की अनुभूति लेंगे अभी हम लोग। चलिए तो two x log of four यहाँ पे हो जाएगा प्लस प्लस, बिल्कुल बिल्कुल। अब ये थ्री बाई टू को दोनों के साथ जोड़ देंगे। मैं पूरा क्वेश्चन सॉल्व नहीं करने वाला हूँ, मुंह पे बोल रहा हूँ नहीं करने वाला हूँ, क्योंकि यार यहाँ पे डेरिवेटिव में करके दिखाऊंगा, सिंप्लीफिकेशन का काम आपका रहेगा, समझ रहे हो, ठीक है जी। और नहीं आ रहा है ना तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, बिल्कुल डाउट सेशन रहेगा, उसमें आपके डाउट्स बिल्कुल सॉल्व किए जाएंगे। ओके यस यस यस, तो this is three by two. अच्छा इसकी इसकी पावर क्या है यार, इसकी पावर क्या है? रूट है ना, रूट को कैसे लिख सकते हैं हम लोग? रेस टू वन बाई टू लिख सकते हैं। तो ये वन बाई टू नीचे आ गया, किधर आ गया? नीचे आ गया ना, लॉग लॉग सर पे चढ़ता है उसको नीचे उतारता है, राइट है जी। तो three by two log of x square plus five, और ये वन बाई टू नीचे आ गया तो थ्री बाई फोर हो गया, log of two x cube minus four हो गया। यार इसका डेरिवेटिव तो यार मेरे ख्याल से ना जो आप जिस विंडो पे बैठ के पढ़ाई करते हो उस विंडो से नीचे झांकिए, जो हाफ चड्डी वाले बच्चे रहेंगे ना वो भी कर पाएंगे। ऐसा सिंपल डेरिवेटिव यहाँ पे यार। चलिए करवा देते हैं, हाँ जी करवा देते हैं, चलिए चलिए बिल्कुल बिल्कुल एब्सोल्यूट। इसी को कंटिन्यू कर रहे होंगे हम और यहाँ पे लिख रहे होंगे ये सब कुछ y is equal to है। चेक करो, ये everything is equal to y ही है, तो मुझे यहाँ पे डिफरेंशिएटिंग मैं उसको कंटिन्यू करना चाहता हूँ सो दैट आपको डेरिवेटिव कैसे लिया ना वो समझना ज़रूरी है। हाँ जी मैं प्रीवियस स्लाइड देख रहा हूँ यहाँ पे, यस बिल्कुल x square plus five, okay minus three by four, यहाँ पे लॉग ऑफ, चेक करो चेक करो यहाँ पे क्या था, बिल्कुल two x cube minus four, two x cube minus four, absolute absolute. वापस यहाँ पे लिख देंगे differentiating y with respect to x, with respect to x, right जी। चलो चलो क्या करना होगा, dy by D x क्या होगा, क्या होगा, चलो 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 मचाओ। बिल्कुल लॉग फोर जो है वो कांस्टेंट है, टू है वो भी कांस्टेंट है, तो x का डेरिवेटिव वन हो गया। मैंने कहा था पहले हाफ चड्डी वाले बच्चे भी करेंगे, तो ये log of two log of four हो गया प्लस, हाँ जी ये थ्री बाई टू, ठीक है, लॉग का derivative is one upon x square plus five और एक्स स्क्वायर का बन जाएगा ऑब्वियसली टू एक्स। देखो चेन रूल अभी मैं फटाफट करूंगा क्योंकि पहले सम में, इस सेशन का पहला ही सम था जहां पे मैंने डिटेल्ड में बताया, अब नहीं, अब इतना लाड प्यार नहीं, आनंद की अनुभूति चाहिए तो फटाफट जाना पड़ेगा। तो three by four one upon two x cube minus four और यहाँ पे हो जाएगा absolutely six x square, four का बनेगा जीरो, सीधी बात, बिल्कुल भी नो बकवास। ओके जी, तो यहाँ पे two log of four plus two two cancelled out, three x upon x square plus five, कड़क यार कड़क, माइनस देखो यहाँ पे क्या क्या कट हो रहा है, टू और three will get cancelled out, two and three will get cancelled out, three three will become nine, nine x square upon two x cube minus four. Any doubt, any confusion बच्चों, please tell me, please tell me in the comment section. This will be your final answer. अगर आप इसको ऐसे ही रखना चाहते हो तो भी रख सकते हो, या फिर आप सिंप्लीफाई करना चाहते हो तो कर भी सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बट सिंप्लीफाई करने में ज़्यादा दिक्कत होगी, एलसीएम निकालो एंड ऑल दैट, उससे बेहतर है बिल्कुल बाबा जी यहाँ पे खुश हो जाएंगे। बाबा जी मतलब आपके एग्जामिनर जो पेपर करेक्ट कर देना, बाबा जी है वो, इनकी कृपा रहनी चाहिए अपने ऊपर, राइट है जी। तो ये रहा आपका फाइनल आंसर। जा रहे होंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर राइट नाउ। यस यस, अब आएगा असली मजा जिंदगी का, क्योंकि यहां से शुरू होने जा रहे हैं बिल्कुल कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस।
Differentiate sine inverse two cos x plus three sine x whole divided by under root of thirteen with respect to x, right है जी, विथ रिस्पेक्ट टू x. चलिए चेक करते हैं यहाँ पे क्या मिल रहा होगा हमें। कम ऑन, साइन इनवर्स दे दिया है और यहाँ पे अंडर रूट ऑफ थर्टीन है, ये कुछ अजीब ही मुझे नाता लगता है इन लोग का। तो यार यहाँ पे y is equal to मैं पहले इसको कंसीडर कर रहा हूँ, राइट है जी। तो यहाँ पे क्या होगा, two cos of x under root of thirteen, under root of thirteen plus three sine of x और यहाँ पे होगा अंडर रूट ऑफ बिल्कुल भी थर्टीन। क्या बात है यार, क्या बात है, ये तो मुझे बिल्कुल अच्छा लगा यार। अभी देखो two upon root thirteen, three upon root thirteen, यहाँ पे ऐसा कुछ सब्सटीट्यूट करेंगे जो एक्सपांशन के फॉर्म में आएगा और उसको कंप्रेस करेंगे तो वो साइन के फॉर्म में आना चाहिए। अभी आप बोलोगे सर आपको कैसे पता चला कि वो साइन के फॉर्म में आना चाहिए? How you would identify this, how you could identify this? Because बाहर क्या है, साइन इनवर्स है। मैंने कहा था, मैंने कहा था जो बाहर उल्टा उल्टा करता है ना, जो अंदर सुल्टा होना चाहिए। बाहर उल्टा वो अंदर क्या होना चाहिए, बिल्कुल उल्टा। इधर साइन इनवर्स है तो इधर साइन होना चाहिए, समझ रहे हो? तब जाके तो कैंसलेशन होगा जनाब, समझ रहे हो? तो क्या कर रहे होंगे हम लोग यहाँ पे, पुट करेंगे। क्या करेंगे, पुट करेंगे। कैसे पुट करेंगे, चेक करियो, चेक करियो। टू अपॉन रूट थर्टीन को I just put it down as sine of t, ठीक है। क्यों कर रहा हूँ बताऊंगा, थोड़ा ध्यान देना। थ्री अपॉन रूट थर्टीन को I just put it down as cos of t. क्या पुट कर रहा हूँ, कॉस ऑफ टी। अब इनको जब मैं स्क्वायरिंग करता हूँ तो मुझे क्या मिल रहा है, चेक करो, क्या मिल रहा है, चेक करो। स्क्वायरिंग करूंगा तो फोर मिलेगा प्लस नाइन मिलेगा अपॉन थर्टीन मिलेगा, क्योंकि रूट तो निकल जाएगा, which is equal to cos square t plus sine square t, समझ रहे हो? तो ये प्रॉपर्टी बिल्कुल वैलिड हो चुकी है, that is cos square t plus sine square t is equal to one. दिख रहा है आपको? Yes, is equal to one, right. अब क्या कर रहे होंगे हम लोग, देयरफॉर देयरफॉर अभी देखो साइन टी कॉस टी लेके मतलब नहीं है, मैं उन दोनों का कॉम्बिनेशन लेता हूँ ताकि दोनों का कॉमन चीज जो है वो मुझे मेरे ब्रैकेट में दिख जावे। तो tan t को how I can write it down, check करो, चेक करो, साइन अपॉन कॉस, तो root thirteen root thirteen will get cancelled out, आपको मिल रहा होगा टू बाई थ्री। अब ये क्यों निकाला, बिकॉज आई वांट टी का वैल्यू, तो टी का value that will give you tan inverse of two by three. क्या मिल रहा है, tan inverse of two by three. अभी आप बोलोगे सर आप इस आपने इसको tan में ही क्यों लिया, मेरे पास ये भी था, तो मैं इसको t is equal to sine inverse two by root thirteen लिख सकता हूँ, इसको मैं t is equal to cos inverse three by root thirteen लिख सकता हूँ। फिर आपने tan को ही क्यों चुना?
समझ रहे हो क्यों चुना, मैं बताता हूँ। पहली टर्म है कॉस, दूसरी टर्म है साइन। तो यार अगर मैं कॉस की टर्म में लेता तो साइन गुस्सा हो जाता, मैं साइन की टर्म में लेता तो कॉस गुस्सा हो जाता। अभी गुस्सा हो जाता मतलब क्या, कैंसलेशंस नहीं होते ना बाबा जी, समझ रहे हो, कैंसलेशंस नहीं हो पाते। इसके लिए मैंने दोनों का कॉमन, कॉमन है ना, गोल्डन मिडवे निकाला मैंने, समझ रहे हो, वो मिडवे निकाला और उसके हिसाब से मैंने टैन को कंसीडर कर लिया, समझ रहे हो। देयरफॉर, देयरफॉर बड़े ध्यान से सुनिए, बड़े ध्यान से सुनिए, therefore y is equal to, yes बच्चों, y is equal to क्या बनेगा, y is equal to, yes बच्चों, y is equal to क्या बनेगा, can you please tell me? Yes yes yes, amazing, come on come on come on. यहाँ पे साइन इनवर्स ब्रैकेट के अंदर, ब्रैकेट के अंदर, yes yes yes, sine t into cos of x plus cos of t into sine of x. हाँ जी, ये तो बिल्कुल सॉर्टेड ज़िंदगी है यार। इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, बचपन में पढ़ा था, हर बच्चा पढ़ा था, कौन सा formula, sine A into cos B plus cos A into sine B. कौन सा फॉर्मूला है, बोलिए बोलिए, साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला है। क्या बात है यार, amaze amaze. Therefore y is equal to, यहाँ पे कर रहे होंगे हम लोग साइन इनवर्स ब्रैकेट के अंदर साइन ऑफ ब्रैकेट के अंदर, देखो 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 ए प्लस बी ना, तो ए प्लस बी क्या है जनाब, टी प्लस एक्स है, टी प्लस एक्स है, राइट जी, टी प्लस एक्स है। देयरफॉर साइन साइन कट गया, बचा क्या, टी प्लस एक्स बचा, y is y is equal to t plus x बचा जी, समझ रहे हो, एनी डाउट एनी कंफ्यूजन? तो यार टी मतलब क्या है वो भी मुझे पता है, टी मतलब क्या है बच्चों, tan inverse of, tan inverse of क्या आया था, टू बाई थ्री आया था ना जी, बिल्कुल बिल्कुल सही पकड़े हो। देयरफॉर, देयरफॉर मैं अगर डिफरेंशिएटिंग कर दूं, differentiating y with respect to x, with respect to x, तो क्या बनेगा, dy by D x बनेगा, which is equal to tan inverse two by three है, that is the constant term. क्या है वो, एब्सोल्यूट कांस्टेंट टर्म है, तो वो तो जीरो बनेगा, प्लस यहाँ पे वन बनेगा। Therefore dy by d x is equal to one बन रहा है। This is what your final answer. आप बोलोगे सर इतना लंबा चौड़ा सॉल्यूशन कर लिया और फाइनल आंसर तो मुझे बिल्कुल वन मिल गया। हाँ जी, यही तो खासियत है मैथ्स की, समझ रहे हो। चलो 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 मचाते हैं एक और सम के साथ, जो आखिरी सम रहेगा इस सेशन का। On your screen right now, if log of x raised to 4 plus y raised to 4 upon x raised to 4 plus y raised to minus y raised to 4, ठीक है, ठीक है, to the base 5 which is equal to 2, show that, show that dy by dx is equal to 12x cube upon 13y cube. Okay, okay, in terms of x and y आपको आंसर चाहिए dy by dx का। Okay, okay, no problem, no problem. देखो देखो यार, देखो जी, देखो लॉग का एक और प्रॉपर्टी बाबा जी आपके लिए लेके आ रहे होंगे। Log of a to the base b को आप लिख सकते हो log a upon log of b। Base में है ना, बोलते कैसे, log a to the base b। बहुत लोगों को पढ़ने ही नहीं आता, इंजीनियरिंग को चले जाते हो, I don't know क्या करते हो, लेकिन फिर भी ये लॉग पढ़ने नहीं आता, समझ रहे हो, ये पढ़ना सीखिए जनाब, राइट। चलो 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 आगे बढ़ेंगे। तो ये लॉग ऑफ 5 बनेगा। हाँ जी, मैं यहाँ पे बिल्कुल सटीक करके बताता हूँ आपको, बिल्कुल हर डिटेल्ड बताता हूँ कैसे करवा रहा हूँ मैं। तो बिल्कुल बिल्कुल कोई घाई नहीं, कोई गड़बड़ नहीं। हाँ जी, होल डिवाइडेड बाय यहाँ पे लॉग 5 होना है which is equal to 2 होना है। अभी एक नंबर यहाँ पे बात हो चुकी है, एक नंबर बात यहाँ पे हो चुकी है। कौन सी नंबर? एक नंबर बात, बिल्कुल। तो x raise to 4 minus y raise to 4 which is equal to 2 log of 5 बना। हाँ जी, तो 2 तो चला गया ऊपर, है ना, जो सर पे चढ़ाता जैसे है वैसे ही सर पे से उतारता भी है। कौन उतारता है? लोग ही चढ़ाते हैं, लोग ही उतारते हैं। वैसे ही लॉग ही चढ़ाता है, लॉग ही उतारता है। तो लॉग ऑफ 5 का स्क्वायर यहाँ पे बन गया। लॉग लॉग एकदम सीधा कट गया और मुझे यहाँ पे मिल रहा होगा x raise to 4 plus y raise to 4 upon x raise to 4 minus y raise to 4 which is equal to 25, क्योंकि लॉग कट गया तो 5 का स्क्वायर हो गया 25। अब एकदम सटीक यहाँ पे आंसर मिलेगा x raise to 4 y raise to 4, ठीक है जी, which is equal to 25, 25, और यहाँ पे मिलेगा x raise to 4 minus y raise to 4। Absolutely absolutely. तो यहाँ पे x raise to 4 plus y raise to 4 which is equal to 25 x raise to 4 minus 25 y raise to 4। क्या बात है यार, अमेजिंग अमेजिंग बात यहाँ पे हो चुकी है यार। Can you please tell me, can you please tell me कि मैं इसको कैसे सॉल्व कर रहा हूँगा? प्लीज टेल मी यार, please tell me, come on come on come on everyone everyone बच्चों। ऑब्वियस थिंग है, ये 25 उस साइड, 25 एक्स रेस टू 4 उस साइड पे एडजस्ट कर रहे होंगे, माइनस 25 वाई रेस टू 4 उस साइड पे एडजस्ट कर रहे होंगे, ठीक है। तो x raise to 4 minus 25 तो ये हो जाएगा माइनस, आ ऐसी गलती बाबा जी नहीं होनी है, तो minus twenty four x raise to 4 होगा plus twenty six y raise to 4 होगा which is equal to 0 हो जाएगा, ठीक है। इसमें से कुछ कॉमन निकाल दीजिए, बात खत्म हो जाएगी। आ, 2 को ही कॉमन निकाल देते हैं और यहाँ पे माइनस को भी निकाल देंगे, बताइए क्या होगा, ठीक है जी, बताइए क्या होगा। एब्सोल्युटली यार, एब्सोल्युटली कड़क जवाब दे रहे हैं, क्या बात है। चलिए चलिए, तो यहाँ पे 2 को कॉमन निकाला, उस साइड पे शिफ्ट कर दिया तो वो 0 बन जाएगा। तो यहाँ पे होने वाला है।
Minus twelve x raise to four plus thirteen y raise to four is equal to zero. क्या बात है यार, इसका ही डेरिवेटिव करेंगे तो मुझे d y by d x आएगा। टाइप आइडेंटिफाई करो, come on come on, type identify करो। एक्स और वाई का इक्वेशन है, मतलब ये टाइप कौन सा हो गया, इम्प्लिसिट फंक्शन हो गया। क्या हो गया, इम्प्लिसिट फंक्शन हो गया है, राइट जी। चलिए तो क्या इक्वेशन था मेरा, minus twelve x raise to four plus thirteen y raise to four is equal to zero है। तो इसका डिफरेंशिएटिंग, हाँ डिफरेंशिएटिंग, बिल्कुल बिल्कुल, differentiating y with respect to x, sentence वही होना है यार, प्यार वही होता है, है ना जी। तो differentiating y with respect to x, या फिर आप डायरेक्टली बोल सकते हो differentiating with respect to x, क्योंकि ये इम्प्लिसिट फंक्शन है, ठीक है। चलो बताओ चलो बताओ चलो बताओ कितना आ रहा होगा, कितना आ रहा होगा। Come on come on, minus twelve जैसे वैसे फोर एक्स क्यूब यहाँ पे बनेगा, प्लस थर्टीन जैसे वैसे फोर वाई क्यूब बनेगा, और वाई का बनेगा d y by d x which is equal to zero. चलिए जी, चलिए चलिए चलिए, तो यहाँ से फोर को भी कॉमन निकाल देंगे, उस साइड पे शिफ्ट करवा देंगे, तो that will gives you minus twelve x cube plus thirteen y cube into d y by d x which is equal to zero. उस साइड पे एडजस्ट कर रहे होंगे हम लोग, thirteen y cube into d y by d x which is equal to twelve x cube. Absolutely कड़क जवाब मुझे मिल चुका है जो चाहिए था यार, इससे बड़ी खुशी ज़िंदगी में कुछ नहीं होगी। Twelve x cube upon thirteen y cube, यही तो चाहिए था, यही तो चाहिए था। इसके लिए मैंने बताया लेक्चर में आने से पहले बचाओ बचाओ, लेक्चर के आने के बाद कम ऑन मचाओ मचाओ। चलिए मचाए हो आप लोग, सात क्वेश्चन हम लोग ने सॉल्व कर दिए हैं, और भी कई सारे क्वेश्चंस और प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस लेके आने वाले हैं हम लोग डिफरेंशिएशन के सेशन नंबर टू में, जो कल आपके सामने रहेगा अपने चैनल के ऊपर। तो ज़रूर अपने फ्रेंड सर्कल में अपना चैनल के बारे में ज़रूर सर्कुलेट कीजिए, अपने वीडियोस को शेयर कीजिए। एंड डिफरेंशिएशन जैसे मैथ्स मैट्राइसेस के शॉर्टकट्स दिए ना, वैसे ही DERIVATIVES के भी शॉर्टकट लेक्चर्स आने वाला है सेशन नंबर टू के बाद। सीईटी की प्रैक्टिस आने वाली है शॉर्टकट लेक्चर के बाद। तो सेशंस बिल्कुल प्रॉपरली अरेंज्ड है, एक वीक में दो दो चैप्टर्स आप कर रहे हो, बिल्कुल फाड़ूगिरी कर रहे हो, तो जनाब बिल्कुल लाइक कर दो वीडियोस को एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। और अच्छा लगा है तो कमेंट सेक्शन में यो यो ज़रूर डालना। तो मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में कल अपने ही चैनल के ऊपर। तब तक के लिए पढ़ते रहो, देश को आगे बढ़ाते रहो। Bye bye, take care and thank you so much guys.